हेलो क्रिकेटर्स, तो कैसे हैं आप सभी लोग। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं पढ़ाई के साथ साथ cricket को कैसे मैनेज करें। तो अगर आप मेरे इस वीडियो पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड अपने दोस्तों में शेयर कर लीजिए। तो चलिए हम बात करते हैं पढ़ाई के साथ cricket को कैसे मैनेज करें। तो सबसे पहले आपको एक ऐसा स्कूल में आपको एडमिशन लेना चाहिए जहाँ पे cricket का फैसिलिटी हो। अगर उस स्कूल में फैसिलिटी नहीं है तो आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है दोस्तों, क्योंकि क्या होता है, स्कूल का टाइमिंग छः बजे से दस, छः से बारह या फिर नौ से तीन होता है। अगर आप नौ से तीन अगर स्कूल में पढ़ते हो और उसके बाद आप एकेडमी आते हो तो टाइम बहुत कम मिलता है दोस्तों। ऐसे में स्कूल का होमवर्क फिर ट्यूशन का होमवर्क करने के बाद भी टाइम नहीं बच पाता है। तो मैं आपको आप लोगों को यही बताने वाला हूँ वो कैसे मैनेज करें। मैं आपको दो टिप्स ऐसा दूंगा दोस्तों जिससे आप पढ़ाई के साथ साथ cricket भी मैनेज कर सकते हैं। तो आप लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। दोस्तों आपको तो ये पता ही होगा cricket खेलना, अगर cricket खेलना कितना टफ है। अगर आप जानते हो मेरा पढ़ाई के साथ साथ cricket हो पाएगा तो आप कर सकते हो, नहीं तो बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है दोस्तों। पढ़ाई नहीं हो पाएगा फिर इधर cricket भी नहीं हो पाएगा। तो cricket खेलने के लिए आपको कम से कम पाँच से छः घंटा तो देना ही पड़ेगा, क्योंकि ऐसा दोस्तों जिस दिन आपको मैच पड़ गया तो आपको उस दिन स्कूल बंद भी करना पड़ेगा दोस्तों, उस दिन आपको स्कूल नहीं जाना पड़ेगा दोस्तों। क्योंकि ऐसा हो जाता है सुबह सात बजे से लेके बारह एक बजे तक चलता है मैच, तो आप उस उस दिन स्कूल नहीं जा सकते हो। तो चलिए मैं आपको ये बता दूं सबसे पहले टाइम मैनेज कैसे करते हैं। आप सुबह भी एकेडमी जा सकते हैं। आप जिस एकेडमी में एडमिशन लिए हैं उस एकेडमी में आप सबसे पहले पता लगाइए कितने बैच चलते हैं। बहुत सारे एकेडमी में सुबह, दोपहर, शाम और रात चार बैच चलता है दोस्तों। अगर आप जिस एकेडमी में एडमिशन लिए हैं उस एकेडमी में सुबह या शाम दो बैच है तो आप दोनों में से किसी एक बैच में जा सकते हैं। तो टाइम मैनेज ऐसे ही हो जाएगा दोस्तों। आप सुबह से स्कूल जाओगे, सुबह शाम को फिर आओगे, खाओगे और फिर खेलने चले जाओगे।
पढ़ाई करने के साथ साथ अगर cricket आप खेलना चाह रहे हो तो कम से कम आपको पढ़ाई में साठ से सत्तर परसेंट नंबर लाने पड़ेंगे दोस्तों। कितने लो, लोग हैं ऐसे जो पढ़ाई नहीं करके भी cricket पे पूरा फोकस किए हुए हैं, पढ़ाई थोड़ा भी नहीं करते हैं। तो ऐसा आपको नहीं करना है दोस्तों, थोड़ा थोड़ा पढ़ाई करना ज़रूरी होता है। cricket में भी डॉक्यूमेंट्स का ज़रूरत पड़ता है। अगर आप लोगों को cricket में कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगता है उस पर आपको अगर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट्स करके बताएं दोस्तों, मैं अलग से उस पर एक वीडियो बना दूंगा। तो चलिए बात करते हैं वो दो टिप्स का जो हमने आपको बोला था। अगर मैं आपको बता दूं ये टिप्स तो आपको टाइम मैनेज करना जरूर आ जाएगा दोस्तों। तो चलिए बात करते हैं। पहला ये, आप या तो शाम को जा सकते हो एकेडमी, आपका अगर तीन बजे छुट्टी होता है दोस्तों स्कूल, या तो चार से छः जाओ या छः से आठ। मैं पहले ही बता चुका हूँ दोस्तों, एकेडमी में अलग अलग बैच होता है। तो पहला आपका टिप्स ये हो गया। और दूसरा टिप्स मैं ये बता रहा हूँ दोस्तों, आप जितना हो सके उतना पढ़ाई में तो नंबर लाएं, जितना हो सके उतना cricket में आप सुबह ही ज्वाइन, जिस एकेडमी में ज्वाइनिंग किए हैं उस एकेडमी में आप सुबह ही जाएं, क्योंकि सुबह क्या होता है दोस्तों, मेरा माइंड ही फ्रेश हो चुका रहता है। और सुबह अगर हम अपने मनपसंद काम को करते हैं तो दिन भर देह में चुस्ती फुर्ती रहता है दोस्तों। तो मैं ज़्यादा मैं यही बोलूँगा कि आप लोग सुबह वाले एकेडमी वाले जो बैच है आप उसमें जाकर प्रैक्टिस करें। तो चलिए दोस्तों, मैं हमेशा cricket के सारे वीडियो, बैटिंग हो, बॉलिंग हो, फील्डिंग हो, मैच ब्लॉगिंग हो, ये सब वीडियो लाता रहता हूँ। तो आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं।